Hi guys, welcome back. Friends, क्या आप भी अपने घर पर इस तरह का organic dhania उगाना चाहते हैं ताकि आप भी फ्रेश फ्रेश धनिया घर से ही लेकर अपनी सब्जियों को और जायकेदार बना पाएँ, धनिया की चटनी बना पाएँ और आलू, गोभी, मूली आदि में मिक्स करके टेस्टी टेस्टी परांठे बना पाएँ। तो Friends, चलिए देखते हैं कि किस तरह से आप बहुत ही आसानी से हरा धनिया अपने घर पर ही उगा सकते हैं। सारा प्रोसेस दिखाते दिखाते बीच बीच में आपको इम्पॉर्टेंट टिप्स भी देती जाऊंगी, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना अगर आप सच में घर पर अच्छा धनिया उगाना चाहते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए होते हैं बीज। साबुत सूखा धनिया अपने घर से लेकर भी आप उगा सकते हैं या फिर बाज़ार से भी बीज ले सकते हैं। मैं दोनों तरह से उगा लेती हूँ घर पर धनिया, पर ये जो लेटेस्ट वाला उगाया है और जो अब आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, ये बीज मैंने ऑनलाइन मंगवाए थे। बोने से पहले हमें इन बीजों को किसी कपड़े पर या फिर किसी रफ जगह पर रखकर बेलन की सहायता से इस तरह कर लेना चाहिए। इस तरह करने से ऑलमोस्ट हर बीज दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। ये हम इसलिए करते हैं क्योंकि धनिए के हर बीज में एक्चुअली दो बीज होते हैं। तो जब हम उसको दो हिस्सों में कर देते हैं तो वो दो बीज बन जाते हैं और दोनों से ही धनिए का पौधा निकलता है। इन बीजों को अगर हम बिना तोड़े लगा देंगे तो भी धनिया बिल्कुल उग जाएगा, बस ये है कि प्रोसेस थोड़ा सा धीरे हो जाएगा। बीजों को हमें अपने गमले की मिट्टी पर फैला देना है। ध्यान रखना है कि अपने गमले की मिट्टी को काफ़ी हेल्दी बना लेना है। इसमें 40% के करीब कंपोस्ट ज़रूर होनी चाहिए, फिर चाहे वो vermicompost हो, गोबर की अच्छे से सड़ी हुई खाद हो या फिर घर पर किचन वेस्ट से बनाई गई खाद। और ये भी ध्यान रहे कि गमले की गहराई कम से कम 8 इंच ज़रूर हो, ज़्यादा हो तो और भी अच्छा। बीजों को बहुत ज़्यादा नज़दीक नहीं डालना है, नहीं तो फिर धनिए के पत्ते बड़े-बड़े नहीं होंगे। कुछ बीज बच गए हैं तो वो मैं पीछे पड़े एक बड़े राउंड पॉट में डाल दूंगी। बीजों को फैलाने के बाद मिट्टी की एक हल्की लेयर अराउंड आधे इंच की उन पर डाल दें और फिर हल्का-हल्का पानी दे दें। उसके बाद अगर लगे कि कुछ बीज एक्सपोज हो गए हैं, उन पर फिर से एक बहुत ही पतली लेयर मिट्टी की डाल दें। Friends, ये है 23 दिन बाद की अपडेट। देखो कितने अच्छे से ग्रो हो रहा है धनिया। धनिया के बीज 2 से 3 हफ्तों में अच्छे से जर्मिनेट हो जाते हैं। धनिया वैसे हम पूरे साल लगा सकते हैं, पर धनिया 17 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस तापमान के बीच बहुत बढ़िया ग्रो होता है, यानी कि 17 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस तापमान के बीच में। तो जब बहुत ज़्यादा गर्मी या बहुत ज़्यादा सर्दी हो तो थोड़ी दिक्कत आती है इसको ग्रो होने में, पर फिर भी पानी और धूप का अगर हम अच्छा ध्यान रखें तो एक्सट्रीम मौसम में भी हमें अच्छे से मिल सकता है हरा धनिया घर पर उगा हुआ organic.
और Friends, ये है धनिए के बीज बोने से 36 यानी कि 36 दिन बाद की अपडेट। एक महीने छः दिन में देखो क्या ग्रोथ है धनिए की। काफ़ी सारी पत्तियों ने प्रॉपर शेप भी ले ली है। अब इसको ग्रो करने के लिए नेक्स्ट स्टेप है पानी की। धनिए को पानी पसंद है, पर अपनी मिट्टी पर कीचड़ नहीं। हमें ये ध्यान रखना है कि धनिए के पॉट की मिट्टी मॉइस्ट रहे, नम रहे, पर ओवर वाटरिंग ना करें, मिट्टी को सौगी ना बनाएं। और अब देखो हरे धनिए की ग्रोथ 53 यानी कि तिरपन दिन बाद। सभी पॉट्स में अच्छे से उग रहा है, पर ये इस पॉट में काफ़ी बड़ा हो गया है, हार्वेस्टिंग के लिए फुली रेडी है। तो इस गमले से आज मैं ले लूँगी धनिया। और इस राउंड पॉट में भी देखो कितने अच्छे से ग्रो हो रहा है। उन चार पॉट्स में जब बीज बोए थे तो बाकी जो बीज बच गए थे वो यहाँ डाल दिए थे। यहाँ से भी धनिया ले लूँगी। तो देखो दो से भी कम महीने लगे और हमें हमारी मेहनत का फल मिल भी गया। टॉप पार्ट को कट कर लो ताकि धनिया फिर से बढ़ जाए और हम कम से कम चार बार तक एक ही पॉट से धनिया हार्वेस्ट कर पाएँ। Friends, ये है 65 डेज यानी कि पैंसठ दिनों के बाद का अपडेट। धनिया फिर से हार्वेस्ट कर लूँगी मैं यहाँ से भी और इस राउंड पॉट से भी। इस पॉट में थोड़ा थिकली ग्रोन लग रहा है धनिया मुझे, तो यहाँ मैं बीच बीच से जड़ से ही उखाड़ लूँगी इस तरह से, ताकि बाकी के पत्ते और बड़े-बड़े हो जाएं। Friends, आपने बाकी सभी बातों के साथ इस बात का ध्यान ज़रूर रखना है कि हर हार्वेस्ट के बाद थोड़ा-थोड़ा vermicompost धनिए के पौधों में ज़रूर डालना है ताकि फिर से इनकी अच्छी ग्रोथ हो। vermicompost डालने के बाद थोड़ा पानी भी ज़रूर दे दें अपने धनिए के पौधों को। और एक चीज़, धनिए के बीजों का नया बैच दो से तीन हफ्तों में एक बार ज़रूर लगा दें ताकि हमें organic हरे धनिए की फ्रेश सप्लाई लगातार मिलती रहे। तो Friends, मैंने डिटेल में आपको पूरी जानकारी दे दी है घर पर organic तरीके से हरा धनिया कैसे उगाया जाता है। धनिया की लगातार सप्लाई के लिए दो से तीन हफ्ते में धनिया के बीज बोते रहें और घर पर और भी खूब सारी organic सब्जियां उगाने की जानकारी लेने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो को लाइक तो कर ही दोगे आप अगर यहाँ तक आप मुझे सुन रहे हो तो। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सब लोग अपना बहुत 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 ध्यान रखना। Bye friends.